रादे रादे आज हम काना जी की बाजू वाली चोली बनाईंगे इसको मैंने सिंगल इस्टिस से बनाई है देखिए बिल्कुल ये हमारी सलाई की तरह बन जाती है घनी घनी और ये मैंने डबल क्रोशे से बनाई है ये देखो अब आप सिंगल क्रोशे से भी बना सकते हैं काना जी की चोली और डबल क्रोशे से भी डबल क्रोशे से जैसे हम बनाते हैं बिल्कुल सेम आपको उसी तरह बनाना है बस यहां से बाजू अलग बनानी है वो मैं आपको सिंगल क्रोशे से बना कर दिखाऊंगी जैसे हम सिंगल क्रोशी से बाजू बनाएंगे वैसे ही डबल क्रोशी से बनाएंगे अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर दीजे और मेरी वीडियो को जादा से जादा लाइक करिए शेयर करिए और बैल आइकन को भी प्रेस कर दीज जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे आप हमेशा कहते हो कि हम अगर कानजी को बिने बाजु वाली चोली पहनाते हैं तो उनको ठण लगती है तो इसलिए मैं आज कानजी के लिए ये बाजु वाली चोली बना कर लाई हूँ ये आप हर ड्रेस क साथ बाजु वाली चोली बना सकते हैं सबसे पहले हम 20 चेन बनाएंगे इस तरह इस तरह आपको 20 चेन बनानी है देखो अब हम पहली 2 चेन छोड़ कर हर 30 चेन में एक सिंगल क्रोश्य बनाएंगे अगर आप डबल ख्रोश्य से बना रहे हैं तो आपको ये line एक ही बनानी पड़ेगी जैसे मैं single crochet बना रही हूँ ऐसे ही आप double crochet बना सकते हो लेकिन अगर हम single crochet से बनाएंगे तो हमें दो line को हम एक line मानेंगे ये देखो हर एक chain में हम ऐसे single crochet बनाएंगे देखो अगर ये double crochet होता तो हम एक ही line बनाती बस लेकिन अभी हमारा single crochet है तो हम दो chain करके हर एक chain के उपर एक डबल ये single crochet बनाएंगे इस तरह ऐसे इस तरह हमें हर एक chain में एक एक single crochet बनाना है देखो ऐसे डाला हमने और ऐसे निकाला फिर ऐसे डालेंगे इस तरह फिर ऐसे निकाल देगे दोनों लूप को इस तरह देखो हमारी दो लाइन पूरी हो गई है अब हम दो chain बनाएंगे देखो ये दो लाइन हमारी एक डबल क्रोशे के बराबर होती है इसलिए हम इसमें दो-दो लाइन बनाएंगे अब हमने ये दो chain बनाई अब हम हर एक chain में दो-दो सिंगल क्रोशे बनाएंगे ऐसे इसकी भी हम दो लाइन करेंगे अभी हम हर एक चेन में दो-दो सिंगल क्रोशे बना रहे हैं अब फिर हम इसी चेन में से निकाल लेंगे इस तरह है देखो अब हम दूसरी लाइन में हर एक चेन में एक-एक सिंगल क्रोशे बनाते हुए इस लाइन को भी पूरा करेंगे ये देखिए इस तरह है पहले वाले लाइन में हमने हर एक चेन में दो-दो सिंगल क्रोशे बना रहे हैं अब हम हर एक चेन में एक-एक सिंगल क्रोशे बना रहे हैं इस तरह है अब हम दो चेन बनाएंगे और हर एक चेन में सिंगल क्रोशे बनाएंगे देखो इस तरह हमने दो लाइने ये भी बना ली है हर एक चेन में सिंगल क्रोशे बना इस तरह हमारी ये छे लाइने हो गई है अब ये देखिए ये हमारी चार-पाश नंबर के कानाजी को बहुत अच्छे से आएगी चोली अब हम इने छे भागों में डिवाइड करते हैं हमारे पास ये 36 डबल सिंगल क्रोशे हैं तो हम ऐ चार-पांच-छे अब हम एक, दो, तीन, चार, पांच-छे छोड़ेंगे और हैं पर जहांब रहां पर हमने अभी पहले बनाया था इसमें ऐसको रोलप कर और फिर एक, दो, तीन, चार पांच छे छोड़कर ऐसे साथ वे में फिर ऐसे डालेंगे और इसमें फिर ऐसे सिंगल कुरोष्य बना देंगे इस तरह अब एक ये तो हमारा ये वाला हो गया है अब हम इसमें इसको मिलाकर 12 सिंगल क्रोशे बनाएंगे इस तरह हमने 12 आपने ये वाले सिंगल क्रोशे बना लिए हम एक बार फिर इनको सबको गिन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा कई बार अगर आपका कम जादा होता है तो आप पीछी की तरफ जादा कम बना सकते हो अब फिर हम इसमें ऐसे क्रोशे डालेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, फिर छे छोड़के फिर साथवी चेन में फिर ऐसे इस तरह और फिर इसको मिलाकर फिर हम यहाँ पर छे सिंगल क्रोशे बना देंगे अब हम एक लाइन और बनाएंगे हर सिंगल क्रोशे के उपर सिंगल क्रोशे बनाते हुए ऐसे हमने दो चेन बनाई अब फिर हम इन के उपर ऐसी देखो अगर आपको इस चोली की लंबाई थोड़ी कम लगती है तो आप बाजू घटाने से पहले यहाँ पर दो लाइन और बना सकते हो एक बनाओ यह दो और यह नीचे देखिए अब हम यहाँ पर दो लाइन हो गई है सिंगल क्रोशे की अब हम यहाँ पर दो लाइन और बना देते हैं क्योंकि यह लंबाई थोड़ी कम लग रही है ऐसे दो चेन बनाने के बाद ही आपको हर एक लाइन को ऐसे शुरू करना है सिंगल क्रोशे में देखो मैं तो आपको सिर्फ बाजू वाली चोली बनाना बता रही हूं तो इसलिए मैं इसको उनको यहां से काट दूँगी लेकिन अगर आप काणजी की पूरी ड्रेस बना रहे है तो यहाई से अब आप गेर सुरू कर देंगे बाद में यह बाजू पूरी करेंगे देखो जो मैंने ये डबल क्रोश्य से बनाई है इसमें बाजू में उन जोड़ने के बाद मैंने एक डबल क्रोश्य बनाया है और एक सिंगल क्रोश्य और इसमें मैंने तीन सिंगल क्रोश्य बनाई है तो आप जितने भी बड़े कानाजी कि ये ड्रेस बना रहे हो उसी हिसा ऐसे हम इनको दोनों को ऐसे जोड देंगे और दोनों में से ऐसे बनाएंगे ऐसे सिंगल क्रोश्या अब हम यहाँ पर हर एक चेन में ऐसे सिंगल क्रोश्या बनाएंगे इस वाले धागी को हम ऐसे बीच में ले लेंगे इस तरह हमने यहाँ पर छे सिंगल क्रोश्ये छे चेन छोड़ी थी तो हमारे पास यहाँ पर छे सिंगल क्रोशिय रहेंगे बाजू में ये देखे हर एक चेन में में एक सिंगल क्रोशिय बना रहे हूँ ये इस तरह ऐसी है अब हम हर एक चेन में सिंगल क्रोशिय बनाएंगे ऐसी ये बड़ी कानाजी की चोली है तो हम इसमें चार लाइने बनाएंगे देखो आप यहां से इसमें ऐसे करके ऐसे भी बना सकते हो अगर आपको बनाने में दिक्क्त आ रही है इस तरह ऐसे बनाते बनाते हम चार लाइने बनाएंगे देखो इस तरह हमने यहां से बीच से सुरू किया था और हम बीच में आ गई है यह देखो आप अपने कानाजी को जब पहली बार उनकी बाजु वाली चोली बना रहे हो तो यह पहना के भी देख सकते हो अगर आपको आगे और लाइन बनाने की ज़रत है तो आप और भी ब बन कर रहे हो यह हमने चार लाइने बना ली है अब हम अपने इन धागों की फिनिसिंग अच्छे से कर देंगे यह देखिए जैसे मैंने यह वाली बाजु बना रहे है ऐसे हम यह दूसरे साइड की बाजु बनाएंगे इसी तरह तो देखो इस तरह हमारे कानाजी की यह ब त्वाल क्रोसे मा बना सकते हो और स pitch इस तरह हैं कि आप इसको छोटे बड़े हर काना जिखी यही डिग्टी बना सकते हो जैसे आपसे फीर दच्णाले बनाते हो उसी में फिर आप एस अए इस बढ़ाकर बाजो अगर आप को शोड़ी करी द्धन्यवाद